होती है और वो अक्सर हेमंत जी के टच में भी रहते हैं। आज थोड़ा हेमंत जी से वो असहमत हो सकते हैं, हो सकता है। वीरेंद्र जी, आपका स्वागत। मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ये नमूना क्या है और थोड़ा नमूने की विस्तृत व्याख्या करिए। नमूना बताइए कि नमूना क्या है, नमूना किसको कहा गया है।
देखिए, नमूना मतलब जोकर मतलब सर्कस में कहा जाता है, उछल कूद करने वाला।
ये देखो, होती है असली पत्रकारिता। आप लोग चाशनी से लपेट रहे थे, वीरेंद्र सिंह ने एक लाइन में बोल दिया नमूना मतलब जोकर, यही ना?
जी जी।
हाँ सही।
हाँ? और हेमंत जी दस मिनट घुमाए मुझे इधर उधर।
उछल कूद,
बोलिए वीरेंद्र जी।
ये जो उछल कूद करते हैं, उनके लिए सर्कस में जोकर होते हैं, उनको लोग नमूना कहते हैं।
एकदम सही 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 सही।
हम्म।
लेकिन सियासत में ये बात सही है कि अपने विरोधियों को नीचा दिखाने के लिए इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल होता है। लेकिन इतना ज़रूर है कि संजय सिंह कोई दिल्ली के रहने वाले नहीं हैं, वो उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर के हैं और राज्यसभा के मेंबर हैं। उनकी पार्टी जिस तरह से सक्रिय है तो बीजेपी कोई उनको मोहब्बत भरे गुलाब के फूल नहीं देगी या योगी की सरकार।
पर गाली भी तो नहीं देनी चाहिए।
वो मुकदमे लगा रहे हैं और उस पर संजय सिंह बोल रहे हैं तो संजय सिंह को वो अपने हिसाब से जो उनको ठीक लग रहा है जवाब दे रहे हैं। लेकिन ब्रजेश जी, ज़्यादा समय नहीं बीता है जब उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की सरकार थी और यही बीजेपी लोक सेवा आयोग को यादव सेवा आयोग कहती थी, पुलिस को यादव पुलिस कहती थी। तो अगर संजय सिंह ने स्पेशल ठाकुर फोर्स कह दिया तो इसमें कौन सी आफत आ गई?
तो तब अखिलेश यादव ने तो कोई मुकदमा किया नहीं था बीजेपी वालों पे।
जो लोग अली और बजरंग बली कहते हैं चुनावों में, जो लोग कहते हैं कि दिवाली में बिजली आए और ईद में बिजली कटे, जो लोग इस तरह के पाँच जिलों को कहते थे कि चिन्नी तो खाली वहीं बिजली मिलती है, उनकी बात लोगों ने मानी, उनको वोट दिया, वो सत्ता में आए, कह रहे हैं पूरे प्रदेश को बिजली देते हैं, ठीक बात है, अच्छी बात है। लेकिन एक चीज जान लीजिए कि ट्रैफिक जाम में फंसे हर आदमी को यही लगता है कि उसके अलावा बाकी लोगों को वजह से जाम लगा हुआ है। तो सियासत में जो आदमी ये बोलता है उसको लगता है वही सबसे बेहतर है, बाकी सब झूठे हैं, गलत राजनीति कर रहे हैं।
तो ये नमूना किसी पे चिपका या नहीं चिपका?
देखिए, जिसके ऊपर सियासत में हमले ज्यादा होने लगते हैं वो तरक्की कर जाता है। नमूने से भी संजय सिंह का कद और ऊँचा हुआ और वो इनके मंत्री के लिए तहरीर देकर आ रहे हैं मुकदमा लिखो, उसको इलाज नहीं मिल रहा है। सुनील साजन ने चाहे सच बोला चाहे झूठ, लेकिन पूरे हिंदुस्तान में उनका वीडियो देखा गया, वो करोड़ों लोगों तक पहुँचा और जनता ने उसको सच माना।
अब आप उसको झूठ साबित करिए या सच कि चेतन चौहान के साथ बदतमीजी हुई। अब उनकी पत्नी का बयान आया, उनके तमाम बड़े नेताओं, प्रधानमंत्री तक का जो है उनके लिए फ़ोन आया, वो सब चीज़ें अपनी जगह हैं, लेकिन जो मैसेज जाना था वो क्लियर है।
हम्म।
ब्रजेश जी, एक बात बताऊँ, एक मुल्ला नसीरुद्दीन थे।
हम्म।
तो मुल्ला नसीरुद्दीन ने
हेमंत जी बहुत पढ़ते हैं उनको।
जो गाँव के, गाँव का जो सबसे सीधा आदमी था उसको लूट लिया।
हम्म।
तो जब वो पकड़े गए, पुलिस पकड़ के ले गई, तो जज साहब ने कहा कि अमा मुल्ला मियाँ नसीरुद्दीन, तुम इतने बदमाश आदमी हो, बताओ कि गाँव में यही एक सीधा साधा आदमी था, तुमने इसी को लूट लिया। नसीरुद्दीन ने कहा, साहब मैं क्या करता, गाँव में सब सयाने हैं मुझसे ज़्यादा, यही एक सीधा था जो मैं जो मुझसे लूट सकता था, मुझ लुटवा सकता था, बाकी तो सब मुझे खुद ही लूट लेते।
ये किसके लिए बोल रहे हो संजय सिंह के लिए या किसी और के लिए?
ये हर सियासी व्यक्ति के लिए है, उसको ये देखना किस पर ये फिट बैठता है।
हम्म। हाँ।
देखिए, सियासत में भी दोस्ती होती है, राजनीतिक दलों में भी दोस्ती होती है।
जी।
अब कहते हैं कि अगर दोस्ती पान का पत्ता है तो मेरा दोस्त कत्था और चूना है। और बहुत खुशनसीब होते हैं वो लोग जिनके दोस्त काबिल होते हैं, और मेरा वाला दोस्त तो सिर्फ़ नमूना है। तमाम सारे साहित्य लिखे गए हैं।
वाह। एक चीज़ बताओ ये आम आदमी पार्टी के कहीं बैरियर लगता है या कहीं फंस जाती है तो कवर फायरिंग ये समाजवादी पार्टी की तरफ़ से क्यों आती है?
देखिए, आम आदमी पार्टी जो आज बातें उठा रही है, संजय सिंह जो बातें कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में सबको राजनीति करनी है।
हम्म।
बीजेपी सरकार में जिस तरह से विपक्ष के साथ निपटा जा रहा है, तो स्वाभाविक है कि सरकार निशाने पर रहेगी, क्योंकि हम लोकतंत्र में हैं, लेकिन लोकतंत्र में बहुमत की ताकत से सरकारों को असीमित अधिकार है।
हम्म।
और जिस तरह से आम आदमी पार्टी का दफ्तर बंद हुआ, संजय सिंह पे मुकदमे लिखे गए और वो लगातार विरोध में बयान देते रहे हैं,
इस पूरे घटनाक्रम का में विनर कौन है और लूजर कौन है?
ये 2022 में पता चलेगा। लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता ने राम और परशुराम की राजनीति में ब्राह्मण 50 परसेंट गाँव में इनके खिलाफ हो चुका है। ये अगर समझें कि ब्राह्मण सुखी है इनके इस स्टेटमेंट से, सुखी नहीं है, वो
ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा।
हम्म।
नाराज़ है और उनके ग्रुप में उनके उनके मीडियम चल रहा है।
आऊँगा डॉक्टर साहब, आप ही का नंबर है। हम्म।
बहुत बार लोग आकलन करने में चूक जाते हैं।
पर डॉक्टर मनोज तो कह रहे हैं कि जाति की राजनीति बीजेपी करती ही नहीं है पचास परसेंट।
बीजेपी पंद्रह साल बाद उत्तर प्रदेश की सत्ता में आई थी, इतना लालीपाप दिखा दिए थे, इतना नौकरी का झांसा दे दिए थे, इतना कानून व्यवस्था की बात कर दिए थे कि लोगों को लगा कि अब यही रामराज लाएँगे।
हाँ।
और ये ये कहीं गला कटवा दे रहे हैं, कहीं बच्ची की जबान कटवा दे रहे हैं, कहीं पर विरोधियों पर मुकदमे लद रहे हैं।
नहीं, हम सब तो ये उम्मीद कर रहे थे कि जो संगठन की सूची आई है उसमें डॉक्टर मनोज मिश्रा कम से कम महामंत्री बनेंगे, हम लोग तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे।
मनोज मिश्रा <laughs> जी तो कानपुर में रहते हैं और जो
क्या
अरे हाँ तो
पार्ट
भाई कानपुर के लोगों को कुछ नहीं मिलना चाहिए?
हाँ तो।
ब्रजेश जी, मनोज मिश्रा जी को बहुत साल से जानता हूँ, लेकिन
हम्म।
अरे सात बाभन सात बाभन सात ठाकुर नौ लाला।
एक सेकंड रुक जाइए भाई हेमंत जी, आप तो बड़े जातिवादी व्यक्ति हैं। एक मिनट वीरेंद्र जी को बोलने दीजिए।
देखिए राजनीति जात की जो भी हो, लक्ष्मीकांत वाजपेयी से बड़ा उदाहरण नहीं है बीजेपी में कोई। जो अन्याय और कहा जाए जिसने खून पसीने से सींचा, आज जो लोग तमाम उदाहरण दे रहे हैं वो पलट के देख लें अतीत में कि जब विपक्ष में थे तो कैसे कैसे लाठियां खाते थे।
जी।
सिविल की इमरजेंसी भाजपा कार्यकर्ताओं से भर गई थी, इतना लाठी पड़ी थी इनको समाजवादी सरकार में। खून पसीने के दम पे इनकी सरकार आई थी, कोई एक आदमी के भाषण से नहीं आती है सरकार। बड़ी मेहनत और तपस्या से आई थी लक्ष्मीकांत वाजपेयी के, लेकिन वो आज नेपथ्य में है। तो मनोज मिश्रा बैठे हैं और जो प्रवक्ता टीवी पे ज्यादा आने लगता है उसकी पार्टी में पूछ नहीं रहती है, ये सबको मालूम है।
हम्म। अब ये सब करके हमारे गेस्ट ना खराब करो वीरेंद्र।
नहीं, ये बात सबको पता है।
हाँ? <laughs> तो चाह रहे हो कि डिबेट में हाँ अब कंप्लीट करो अब।
देखिए देखिए जो प्रवक्ता
अब तो ये लड़ाई लगाने वाली बात कर रहे हैं।
ब्रजेश जी, जो प्रवक्ता सुखी है वो अपना दूसरे हिसाब किताब में लगा टीवी पे आके अपना और जो है नुकसान कराएगा। ये तो मनोज जी प्रोफेसर हैं, सरकारी नौकरी है, प्राइवेट जॉब में होते तो नौकरी भी ना होती तो कुछ इनको काम धंधा ढूंढना पड़ता।
हाँ कब जी कंक्लूड करें वीरेंद्र जी।
चलिए मैं चार लाइन पढ़ूंगा।
हाँ।
वो जो दिल के करीब होते हैं वो नमूने बड़े अजीब होते हैं।
हम्म।
ब्रजेश जी, हम भूल गए थे कि वो नमूने हैं, फिर भी मेरे दिल ने वोट देकर उनको चुने हैं।
वाजपेयी जी नोट करिएगा। वाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर मनोज मिश्रा, आरोप ये लग रहा है कि ब्राह्मणों पर जो ज्यादती हो रही है, जो जुल्म हो रहा है, जो अत्याचार हो रहा है और ब्राह्मणों के खिलाफ जो अपराध हो रहा है, आपकी।